तो फिर आज Bihar Board के द्वारा आज यानी कि 11 फरवरी को आपका 50 मार्क्स का English का आपका एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों उसका मैं यहाँ पर VVI top most important objective question लेकर आ चुका हूँ फ्रेंड। तो आप लोगों के लिए एक एक क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हूबहू जो कि आपको एग्ज़ाम में आपका पूछ दिए जाएंगे, सेम टू सेम आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल सकता है। तो इसलिए ये वीडियो को आप लोग पूरा लास्ट तक जरूर से देखिएगा दोस्तों। इससे पहले मैं एक सेट और करवाया था, उसके इस वीडियो को पूरा देख लेने के बाद दोस्तों उस सेट को जरूर से देख लीजिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप इस वीडियो का आप लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपका लिंक है टेलीग्राम का, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप यहां पर इसका answer key सबसे पहले देखना चाहते हैं एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद, तो answer key भी आपको सबसे पहले इसी चैनल के द्वारा प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों ये वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर से देखिएगा, एक एक क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको एग्जाम को लेकर। दोस्तों अभी दो से तीन घंटों का समय बचा हुआ है, आप लोग है जो कि एक एक क्वेश्चन को रट लीजिएगा, आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा नंबर है जो कि एग्जाम में आएंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करें कि वीडियो चैनल पर पहली बार आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके बगल के बेल घंटी को दबा लीजिएगा इस तरह का वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फिर यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि a developed civilization ensure safety and order to its civilization by dint of. तो फर्स्ट का दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा रूल ऑफ लॉ, यानी कि ऑप्शन ए आपका ये सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड आपका दो नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि higher activities of mankind which make up civilization could not go on without. तो दोस्तों दो का आपका सही उत्तर हो जाएगा सेफ्टी हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड आपका third number question, the photographer called the right writer to see the proof of his photograph on. तो थर्ड का दोस्तों आपका यहाँ पर सैटरडे हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि I we I we lived with it for forty years has been taken from. तो फोर का दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर विथ द फोटोग्राफर, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा, ये आपका चार नंबर का। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका फिर से चार नंबर क्वेश्चन है, देखिए ये दो बार टाइप हो गया फ्रेंड चार नंबर क्वेश्चन। तो आप लोगों के लिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बढ़ गया है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को भी आप लोग याद कर लीजिएगा। It is our responsibility to make our selves. तो चार का दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है जो कि आपका बताना है। देखिए फ्रेंड इसका क्वेश्चन जो आपको यहाँ पर ये डाउट है, आप लोग चार नंबर क्वेश्चन को कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट फ्रेंड आपका पाँच number question, it take to speak the truth, one the one to speak and another to hear has been the statement from. तो यहाँ फ्रेंड फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया, इसमें आपको जो कि भरना है। तो पाँच का दोस्तों आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि थोराव हो जाएगा, ये आपको राइट आंसर हो जाएगा।
डाउटनट अब बच्चों किसी भी सवाल के में अटक गए हो या आपसे सोल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना, क्वेश्चन को क्रॉप करना और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE का हो, UP Bihar Maharashtra Rajasthan MP या किसी और बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET और या क्लास छठी से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप पर। या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics chemistry math biology science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes है, यानी अब पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
नेक्स्ट है फ्रेंड आपका six number question, importance of letter writing has been focused in the chapter. तो सिक्स का दोस्तों आपका ऑप्शन है जो कि यहाँ पे ऑन लेटर राइटिंग हो जाएगा, ये ऑप्शन बी हो जाएगा आपका सिक्स नंबर का। नेक्स्ट है आपका सात नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि बिल एंड सेम आर, तो सात का ऑप्शन ए हो जाएगा आपका, ये सोल्जर हो जाएगा, ये सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड एट नंबर क्वेश्चन, तो एट नंबर क्वेश्चन है कि absent middle mindedness is something sometimes called. तो एट का दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर आपको ये वर्ड टू हो जाएगा आपको यहाँ पर सही उत्तर। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका nine number, remembering is not synonymous with. तो नाइन का देखिए आपका ऑप्शन ए हो जाएगा आपका ग्रेट इंटेलिजेंस आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका टेन नंबर क्वेश्चन, तो दस नंबर क्वेश्चन फ्रेंड पूछा गया है कि आपका flash upon that inward eye has been taken from the poem. तो दस का देखिए दोस्तों आपका ऑप्शन है जो कि ए हो जाएगा, द डिफॉल्टिस हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है फ्रेंड ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि द डिफॉल्टिस कैन बी कॉल्ड। तो ग्यारह का आपका ऑप्शन है जो कि ऑप्शन ए हो जाएगा, नेचर पोएम हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह नंबर का। नेक्स्ट है फ्रेंड बारह नंबर, बारह नंबर क्वेश्चन है कि आपका eyes in the green suggest. तो बारह का आपका ऑप्शन है जो कि यहाँ पे बी हो जाएगा, मिस्टीरियस क्रिएचर हो जाएगा आपका सही उत्तर। नेक्स्ट है फ्रेंड तेरह नंबर, तेरह नंबर क्वेश्चन है आपका triumph and disaster are called. तो यहाँ पर तेरह का आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, इम्पोस्टर हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड चौदह नंबर क्वेश्चन, The I in the poem is, तो आई का यहाँ पर पोएम क्या है तो यहाँ पर बताना है। तो चौदह का ऑप्शन ए हो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड, आपका वाइल पोल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए सी हो जाएगा वाइल पोल। उसके बाद है आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन, तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि एवरी वन इज रिफ्रेटेड टू, तो पंद्रह का देखिए ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, सोल्जर हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सोलह number, no one left and no one come is a famous quote from the poem, तो सोलह का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए आपका हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड आपका पूछा गया कि रिचर्ड डस्ट रेफर टू, तो सत्रह का आपका ऑप्शन हो कि ए हो जाएगा, यहाँ पर द सोल्जर बॉडी हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट अट्ठारह number question, what happen while David is in Yarmouth is Yarmouth with Peggotty, तो आपका अठारह का यहाँ पर ऑप्शन है जो कि बी हो जाएगा, his mother marriage mister mid mud Murdstone, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका अठारह नंबर का। नेक्स्ट है उन्नीस number, what kind of step step father is mister Murdstone, तो यहाँ पर उन्नीस का आपका ऑप्शन है जो कि यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी कि स्ट्रिक्ट हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड आपका सी, उसके बाद filling the blanks the station after the train had left, तो बीस का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर रीच्ड हो जाएगा आपका सही उत्तर। नेक्स्ट फ्रेंड इक्कीस number question, I have no use, उसके बाद फिलिंग द ब्लैंक्स, उसके बाद इट है, तो इक्कीस का आपका ऑप्शन यहाँ पर ए ऑफ हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है फ्रेंड बाईस नंबर, रा हैज बीटन गीता, तो बाईस का दोस्तों आपका ऑप्शन है जो कि ए हो जाएगा, Geeta has been beaten by Ram, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट फ्रेंड बाईस सॉरी तेईस number question, run out of, तो राइट यहाँ पर रन आउट ऑफ तेईस का आपका सही उत्तर हो जाएगा एक्सह्यूस्ट वन स्टॉक ऑफ, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका चौबीस नंबर मेलंकोलॉजी, आपका यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा चौबीस नंबर का ऑप्शन ए हो जाएगा डिप्रेस्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका पच्चीस नंबर फ्लैसिड, तो पच्चीस का दोस्तों आपका ऑप्शन है जो कि ए हो जाएगा, टेंट हो जाएगा, जो कि राइट आंसर है। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं पच्चीस Objective क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम व्यू से आपके आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग पूरा वीडियो को देखे होंगे और एक एक क्वेश्चन है जो कि याद कर लिए होंगे, रट लिए होंगे, क्योंकि आपको दो से तीन घंटों बाद आपका एग्जाम है पचास नंबर English का। तो उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास में। और दोस्तों जैसे ही एग्जाम खत्म होता है मैं इसका answer key सबसे पहले प्रोवाइड करवाऊंगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा।